नमस्कार, कल भाजपा की केंदर सरकार ने CA लागू करने का नोटिफिकेशन जारी किया है 10 साल देश पे राज करने के बाद एन चनाव के पहले इन लोगों को CA की बात करनी पड़ रही है अगर 10 साल में कुछ अच्छा काम कर लेते तो शायद आज CA की जगे अपने कामों पे वोट मांग रहे होते आज देश के सामने सबसे बड़ी समस्या महंगाई और बेरोजगारी की है किसी को भी घर चलाना मुश्किल हो रहा है इतनी ज्यादा महंगाई हो गई है कमर तोड महंगाई हो रही है उदर हमारी युवा दरदर की ठोकरे खा रहे हैं रोजगार के लिए उनके ओपर डंडे लाठियां बरसाई जा रही है ऐसे में सरकार बेरोजगारी और महंगाई का समादान ढूंडने की बजाए सीए की बात कर रही है तो ये बड़े दुख की बात है ये सीए आखिर है क्या बीजेपी की केंदर सरकार का कहना है कि तीन देश बांगलदेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान इन तीन देशों के अल्प संख्यक जो हैं वो अगर भारत की नागरिक्ता लेना चाहें तो उन्हें भारत की नागरिक्ता दे जाएगी इसका मतलब बड़ी संख्या में यहां से अल्प संख्यों को को हमारे देश में लाया जाएगा उनको रोजगार दिये जाएंगे, उनके लिए घर बनाये जाएंगे, उनको यहाँ बसाया जाएगा, अजीब बात है ना, बीजेपी की केंदर सिंदर सरकार से हमारे बच्चों को रोजगार दिये नहीं जा रहे, पाकिस्तान से लोगों को लाके उनके बच्चों को रोजग देना चाहते हैं हमारे रोजगार उनके बच्चों को देना चाहते हैं हमारे हक के घर उनमें पाकिस्तानियों को बसाना चाहते हैं भारत सरकार का जो सरकारी पैसा हमारे परिवार और देश के विकास पर खर्च होना चाहिए वो पैसा पाकिस्तानियों को भारत में बसाने पर खर्च किया जाएगा, इन तीन देशों में लगबख ढ़ाई से तीन करोड अरप संख्यक हैं, ये तीनों बहुत गरीब देश हैं, जैसे भारत के दरवाजे खुलेंगे, इन तीन देशों से बारी भीड हमारे भारत में आ जाएगी, अगर इन ढ़ाई तीन करोड में से रोजगार कहां बसाओगे इनको बीजेपी वाले अपने घर में बसाएंगे क्या इनको इनके अपने घर में रखेंगे क्या इनको बीजेपी वाले देंगे क्या इनको रोजगार कौन देगा इनको रोजगार तो प्रश्ण उड़ता है कि बीजेपी ऐसा क्यों कर रही है कही लोगों से मैंने बात की, कुछ लोगों का कहना है कि ये पूरा का पूरा खेल वोट बैंक बनाने की गंदी राजनी थी है, इन तीनों देशों से डेड़ दो करोड लोगों को अगर भारत ले आया गया और उनको चुन-चुन के इस तरह से देश के अलग-अलग भागों में बसाया गया, जिस से जहाँ-जहाँ बीजेपी के वोट कम है, वहाँ जुगिया डाल के अगर इन लोगों को वहाँ बसाया गया, वीजेपी का ये पक्का वोट बैंक तैयार हो जाएगा, बीजेपी के वोट बढ़ जाएंगे, और आने वाले इस चुनाव में तो नहीं, आने वाले भविश्य के चुनावी में बीजेपी को इससे बहुत बड़ा चुनावी फायदा मिल सकता है, ऐसा कुछ लोगों का कहना है, मुझे नहीं पता है यह सच है कि गलत है, लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न है कि बीजेपी यह क्यों कर रही है, एक तरफ बीजेपी की हर हर्याना सरकार हर्याना के बच्चों को रोजगार देने में असमर्थ है, रोजगार के लिए हर्याना सरकार अपने बच्चों को इसराइल भेज रही है, इसराइल में हम सब जानते हैं कि उद्ध चल रहा है, हमारे बच्चों को युद्ध में धकेला जा रहा है, अपने ब दुनिया में कोई देशों के लोगों को अपने देश में आने से रोकने के लिए पूरी दुनिया में हर देश तरह तरह के कानून बनाता है बॉर्डर पे दिवारे लगाता है बॉर्डर पे बिजली की तारे लगाई जाती है ताकि पड़ोसी देश का कोई भी विक्ति हमारे देश के अंदर ना सके बीजेपी शायद अकेली पार्टी है पूरी दुनिया की जो पड़ेसी देश के गरीब लोगों को अपने देश में घुसाने के लिए दरवाजे खोल रही है बिल्कुल उल्टा कर रही है एक और बात है सोचने की पिछले 10 सालों में 11 लाक से जादा भ का लाखो लोगों को नौकरी देते थे रोजगार देते थे कि यह बीजयबी की गलत नीतितियों और उनके अप्ट्या चार से और उनको हमारे बच्चों के हक के रोजगार उनको देंगे यह लोग कह रहे हैं कि 2014 के पहले आए हुए घुसपैटियों को इन नागरिक्ता दी जाएगी ऐसा नहीं है यह तो शुरुवात है एक बार यह सिलसला चालू हो गया एक बार दर्वाजे खुल गए तो फिर बहुत बड़ी संख्या में पाकिस्तानी और बांगलादेश से लोग भारत में आने लगेंगे आज बीजेपी कह रही है 2014 के पहले आए हुए लोगों को इन अगरिक्ता दी जाएगी देख ले न अगले चनाव में यह बीजेपी वाले इस तारीख को बढ़ाके कि 2024 कर देंगे कि 2024 के आए हुए पहले वाले लोगों को दी जाएगी और फिर इसे और आगे बढ़ा देंगे मोटी मोटी बात यह है कि पाकिस्तानियों और बांगलादेशियों के लिए भारी संख्या में भारत आने के लिए बीजेपी सरकार ने दरवाजे खोल दिये यह के लिए बेहत खतरनाक है और इसका सबसे जादा खामियाजा उत्तरपूर नौर्थ इस्टन स्टेट्स भुगत रहे हैं खासकर आसाम आसाम के लोगों की भाशा और संस्कृती खत्रे में पढ़ चुकी है क्योंकि वहां पे बांगलादेश से इतनी बड़ी संख्या के अब बीजेपी कह रही है कि illegal migrant जो आए हैं उनको हम नागरिक्ता देंगे उनको हम बसाएंगे असाम में बसाएंगे असाम के लोग बहुत नाराज हैं एक तरह से देखा जाए तो हिमंत विश्व शर्मा जो बीजेपी के मुख्य मंत्री हैं उन्होंने धोखा दिया अपने देश की मांग है कि CA को वापस लिया जाए हम किसी हालत में अपने बच्चों की नौकरियां अपने बच्चों के रोजगार दूसरे देश के लोगों को किसी हालत में ने देंगे और अगर बीजेपी नहीं मानती तो इसको वापस नहीं लेती एके खिलाफ वोट करके आप गुस्सा जाहिर कीजिए नमस्कार हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए